हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त गौरव आज आपके साथ इंटीजर का पार्ट थ्री लेकर उपस्थित हूँ। तो स्टार्ट करते हैं पार्ट थ्री। तो आज हम integers में देखेंगे कम्युनिकेटिव ऑफ मल्टीपल्स को। तो कम्युनिकेटिव ऑफ मल्टीपल्स, तो for any two integers A and B, जब कोई भी दो integers ए और बी होगा तो उसका जो कम्युनिकेटिव ऑफ मल्टीपल होगा that's means A into B वो इक्वल होगा बी इंटू ए के। एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। सपोज मैंने दो integers ए इक्वल टू लिया फोर और बी इक्वल टू लिया फाइव, तो बोल सकता हूँ कि A into B means four into five equal to five into four means B into A. तो फोर इंटू फाइव करेंगे तो आएगा ट्वेंटी और फाइव इंटू फोर भी करेंगे तो आएगा ट्वेंटी। तो यहाँ पर हमने देखा कि ए इंटू बी या b into A, five into four करें या फोर इंटू फाइव करें, तो मल्टीपल में नंबर को चेंज करने पर कोई भी अंतर नहीं होता है। अगर मल्टीपल में कुछ भी हो, अगर मल्टीपल में सिर्फ पॉजिटिव हो, अगर निगेटिव होगा तब भी सेम आंसर आएगा और पॉजिटिव होगा तब भी सेम आंसर आएगा। तो एक निगेटिव लेकर हम आंसर को चेक करते हैं। चलिए देखते हैं। अगर a इक्वल टू लिया माइनस का टू और b इक्वल टू लिया थ्री, तो कम्युनिकेटिव ऑफ मल्टीपल का थ्योरम लगाते हैं। तो a into B that means minus two into three equal to B into A, मतलब थ्री इंटू में माइनस का टू करते हैं, तो माइनस टू इंटू थ्री हमारा होगा माइनस का सिक्स और थ्री इंटू माइनस टू भी आएगा माइनस का सिक्स। तो यहाँ पर हमने देखा कि दोनों तरफ से जो हमारी वैल्यू आ रही है वो सेम आ रही है, माइनस का सिक्स आ रही है। आशा करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट रूल जो है हमारा एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ऑफ मल्टीपल। तो associative property of multiples means multiplication में देखते हैं। If you are multiplying three digits, three integers, sorry three integers, यदि आप तीन integers को मल्टीप्लाई करेंगे और तीनों integers A B and C, है। और a into b bracket into c equal to a into bracket b into c. तो तीनों मल्टीपल को अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगा, पहले ए और बी को मल्टीप्लाई करूँगा, उसके बाद उसको ए और बी को सी से मल्टीप्लाई करूँगा, या बी और सी को मल्टीप्लाई करूँगा और उसके बाद उसे ए से मल्टीप्लाई करेंगे, तो भी वैल्यू में किसी भी तरह की चेंजिंग नहीं होने वाले। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। मैंने लिया मल् ए बी सी की वैल्यू लेता हूँ। ए की वैल्यू टू लिया, बी की वैल्यू थ्री लिया और सी की वैल्यू फोर लिया। अब देखते हैं ए बी इंटू सी करके, तो a b means two into three bracket into four equal to a into, तो ए की वैल्यू टू है तो टू इंटू अब बी इंटू सी, बी की वैल्यू थ्री, सी की वैल्यू फोर, तो थ्री इंटू फोर, तो टू इंटू थ्री होगा हमारा सिक्स इंटू का four equal to two into, तो थ्री इंटू फोर कितना होगा, तो टू इंटू फोर थ्री जा ट्वेल्व। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं, इरेज कर लेते हैं पहले, चलिए देखते हैं। Four into six twenty four होगा और टू इंटू ट्वेल्व भी ट्वेंटी फोर होगा। तो यहाँ पर हमने देखा दोनों साइड की जो वैल्यू है वो ट्वेंटी फोर आ रही है। तो ये इसका मतलब ये हुआ कि अगर तीन मल्टीपल को आपस में इंटरचेंज करके अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो उसकी वैल्यू में किसी भी तरह की चेंजिंग नहीं होगी। चलिए अब दूसरा प्रॉपर्टी देखते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। इसमें क्या है, for three integers A B C, कोई भी तीन integers ए बी सी है तो A into B plus C equal to A into B plus B A into C करते हैं, तो दोनों साइड की जो वैल्यू होगी वो इक्वल होगी। और A into B minus C करते हैं equal to A into B minus A into C करते हैं, तो दोनों की वैल्यू जो होगी वो आपस में बराबर होगी, इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू आपस में बराबर होगी। तो चलिए एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं।
A into B into C, अगर सपोज हमने ए बी सी की वैल्यू ले रखा वन टू थ्री, तो देखते हैं ए, ए की value one into B plus C, B plus C की value two plus three six, sorry five, two plus three क्या होगा, तो टू प्लस थ्री होगा फाइव, तो लिख दिया five equal to A into B, A की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टू, तो one into two, sorry one into two plus A into C, A की वैल्यू वन, सी की, सी की वैल्यू थ्री, तो वन इंटू थ्री। देखते हैं one into five equal to five. अब राइट हैंड साइड देखते हैं, one into two equal to, तो बोलेंगे टू, और one into three equal to three, तो टू प्लस थ्री फाइव। तो इधर मैं देख रहा हूँ जो left hand side, left hand side की वैल्यू जो है वो राइट हैंड साइड की वैल्यू के बराबर है। दैट्स मीन फर्स्ट प्रॉपर्टी हमने प्रूव किया। आशा करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है हमारा ए इंटू सी वाला, A into B minus C, sorry A into B minus C और equal to A into B minus A into C. तो एग्जाम्पल से समझते हैं। ए इंटू ए की वैल्यू सेम लेता हूँ, इस बार टू लेता हूँ, थ्री लेता हूँ और फोर लेता हूँ। अब A into B minus C करते हैं, ए की value two into B minus C, B की वैल्यू थ्री और ए की वैल्यू, सी की वैल्यू फोर, तो थ्री माइनस फोर, तो अगर लिखूंगा three minus four, three minus four, तो आप बताओगे कि क्या होगा, तो माइनस का वन आएगा। ओके, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो बी माइनस सी, तो बी माइनस सी क्या होगा, माइनस का वन आएगा, equal to A into B, A into B, A की वैल्यू टू, बी की वैल्यू फोर, तो two into four eight minus A into C, A की value, sorry sorry sorry, A into B है तो ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू थ्री, तो three into two six minus A into C, A की वैल्यू फोर, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू फोर, सॉरी ए की वैल्यू टू, बी की वैल्यू फोर है, तो फोर इंटू टू होगा एट, अब two minus one equal to minus का टू इक्वल टू फोर में से माइनस का एट अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आएगा माइनस का टू। तो यहाँ पर हमने देखा left hand side right hand side आपस में इक्वल है। I think it is clear. चलिए आगे देखते हैं। अब integers में डिवीजन करेंगे। integers का डिवीजन में क्या होगा, तो division of integers. तो डिवीजन जब करेंगे तो division of a negative integers by a positive integers. जब निगेटिव इंटीजर को पॉजिटिव इंटीजर से डिवीजन करते हैं, when we divided a positive integers, तो हमें डिवाइड करते हैं फिर किससे, पॉजिटिव इंटीजर से या by a negative integers. We first divided them as whole number and they put a sorry minus sign minus before the quotient, that is we get negative integers. तो चेक करते हैं। अब आपको समझ में नहीं आएगा तो कोई बात नहीं, एग्जाम्पल से समझेंगे, अच्छी तरह से समझ में आएगा। देखिए कह रहा है कि दो अगर कोई भी हम एक दो एक इंटीजर लेते हैं, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव इंटीजर। जैसे मैंने लिया एक integers माइनस का फोर और एक integers लिया मैंने टू। तो जब हम डिवाइड करेंगे तो अगर माइनस का फोर को डिवाइड करेंगे टू से, तो टू से कितने टाइम्स कटेगा, तो टू टू जा फोर, टू टाइम्स कटेगा। मगर जो आंसर आएगा वो आंसर हमारा माइनस का टू आएगा, मतलब जो भी आंसर आएगा वो निगेटिव में होगा। कब? जब डिवीजन में एक वैल्यू निगेटिव हो और एक वैल्यू पॉजिटिव हो, तब जो रिजल्टेंट आता है वो हमेशा एक निगेटिव integers होगा। एक दूसरे एग्जाम्पल से समझते हैं। एक वैल्यू लेते हैं फोर फोर और दूसरी वैल्यू लेते हैं माइनस का एट। ऊपर लिखा फोर, नीचे में लिखा माइनस का एट। तो फोर से कटेगा तो बोलेंगे फोर टू जा एट होगा, तो आंसर जो हमारा आएगा वो वन बाई टू होगा। अब माइनस सिंबल है तो आंसर में पहले माइनस लगाना पड़ेगा, मतलब माइनस का वन बाई टू। तो यहाँ पर हमने ये देखा कि डिवीजन में अगर एक पॉजिटिव integers होगा और एक निगेटिव integers होगा तो जो हमारा क्वोशेंट होगा डिवीजन करने के बाद वो क्वोशेंट हमेशा एक निगेटिव integers होगा। आशा करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा।
देखते हैं जब हम डिवीजन करेंगे जीरो के साथ तो क्या होता है। तो डिवीजन बाय जीरो, जीरो से डिवाइड करने पर, तो when we divided a number by zero the result is undefined, that is zero equal to undefined. तो जब हम किसी भी संख्या में जीरो से डिवाइड करते हैं तो उसका जो आंसर होता है वो अनडिफाइंड मतलब इनफिनाइट होता है। दैट्स मीन्स हम उसकी वैल्यू प्राप्त नहीं कर सकते। ओके, उसकी वैल्यू प्राप्त नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने लिखा 240, डिवाइड करने को बोला कि जीरो से डिवाइड कर दो, तो जीरो एक ऐसी वैल्यू है जब हम किसी भी संख्या में जब उससे डिवाइजन करेंगे तो सिंपली जो हमारा आंसर होगा वो अनडिफाइंड मतलब इन्फिनिटी होगा। मतलब इसकी जो वैल्यू है क्या है वो मुझे पता नहीं है, मतलब दैट्स मीन्स मैं इसकी वैल्यू को फाइंड आउट नहीं कर सकता, इसलिए इसकी वैल्यू क्या होगी, अनडिफाइंड। मीन्स इसकी वैल्यू को डिफाइन हम कभी नहीं कर सकते। आशा करता हूँ एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब देखते हैं डिवीजन जब करेंगे वन के साथ, तो division by one, when we divided a number by one result is the number itself. जब भी हम किसी भी नंबर में वन से डिवाइड करते हैं तो जो हमारा रिजल्ट आएगा वो हमेशा वो नंबर खुद होता है। तो एग्जाम्पल से समझते हैं। लिखा हुआ था ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाई वन, तो रिजल्ट हमारा क्या होगा, ट्वेंटी फाइव होगा। इसमें एक बात का हमें ध्यान देना होगा कि वन से डिवीजन करने पर नंबर तो हमारा चेंज नहीं होगा, बट इसमें भी क्या है, अगर हमारा वन है उसकी वैल्यू निगेटिव है तो हमारा जो रिजल्ट होगा उसकी वैल्यू भी निगेटिव होगा। तो हम कह सकते हैं, जैसे मैं सपोज अगर मैंने एग्जांपल लिया कि ट्वेंटी सेवन लेता हूँ, ट्वेंटी सेवन अगर उसको मैं डिवाइड करूँ माइनस वन से तो जो हमारा रिजल्ट होगा वो माइनस का ट्वेंटी सेवन होगा। अभी हमने पीछे देखा था कि जब भी डिवीजन में एक पॉजिटिव इंटीजर हो और एक निगेटिव इंटीजर हो तो रिजल्टेंट हमेशा एक निगेटिव इंटीजर्स होता है। तो ट्वेंटी सेवन था, माइनस का वन से डिवाइड किया इसलिए आंसर हमारा निगेटिव आया। अगर प्लस का वन से डिवाइड करता तो आंसर हमारा पॉजिटिव आता। दैट्स मीन्स वन से डिवाइड करने पर देखना पड़ेगा कि वन जो हमारा है वो पॉजिटिव है या निगेटिव है। अगर वन पॉजिटिव है तो आंसर पॉजिटिव, वन निगेटिव है तो आंसर निगेटिव होगा।
आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और इसे दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आपको सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन दिखाई देगा, उस बेल आइकन को भी क्लिक कर लें, जिससे क्या होगा कि आपको हम मैं मेरे तरफ से जो भी न्यू वीडियो अपलोड किया जाएगा उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। हमारे साथ लास्ट तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Thank you.